गुड़ाप्टनून एवरीवन तो प्यारे बच्चो आज हम सेवें स्टेंडर में सेवें डिसन सीखेंगे तो आज का हमारा टोपिक है आपनू प्राणी जगत आपनी आसपास गणा प्राणीयो जुवा मडे छे बदाना रंग, रूप, जुदा जुदा होल छे बच्चो आज हम प्राणीयो के बारे में जानींगे आप सबको पता है पौशुओ आपना मित्र छे प्राणीयो आपने खुबच काम आवे छे तो आजे आपने लेसन मा जो ये औने प्राणी विशनी वधारे माहीती मेडविये बदाना रंग रूप जुदा जुदा होल छे गाई सफेद, लाल अने काड़ी पन होल छे बच्चो आप लोगोंने देखी होगी गाई गाई लाल, पीडी, काई, सौरी, कोई भी कलर की, अलग अलग कलर की होती है बेस काड़ाज कलर नी होल छे जे बेस छे ते काड़ा कलर नी होल छे तेवीज रिते कोई ने सरीर पर वार होल छे तो कोई ने नथी होता तेमा दरेक प्राणी ना सरीर वार अने दातनी बनावट पन अलग अलग होल छे बच्चो कोई ना सरीर पर वार होल छे बच्चों यहां हाथी का चित्र दिया गया है, हाथी कदमे बड़ा है, उसके आगे दो दात है, एक सून्ड है, कान भी बड़े है, उसके पेर भी बड़े है, उनका चित्र अलग है, गाई का चित्र अलग है, सारे प्राणी अलग-अलग के होते हैं। कोई ना दात धार अनिवाडा होई छे तो कोई ना मोटा चप्टा तो कोई ना दात आपना जेवापन होई छे देखो कोई-कोई प्राणियों के दात हमारे तरह छोटे भी रहते किसी-किसी के बहुत बढ़े रहते हैं तेमज साकाहरी प्राणियों ना दात आगाठी पोहडा पन होई छे जेथी ते घांस खाय सके देखो जो साकाहरी प्राणियों चे बच्चो साकाहरी और मासाहरी जेसे इंसान भी साकाहरी और मासाहरी होते हैं उसी तरह प्राणियों पन साकाहरी और मासाहरी होई छे तो अभी आप लोगों को पता है साकाहारी किसके बोलते जो गाई है भैस है बकरी है ये सब क्या है साकाहारी जो बिल्ली है कुटा सी वाग ये बदा प्राणियों मासाहारी छे तो साकाहारी अने मासाहारी अलग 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 प्रकाना प्राणियों अपनने जोवा मरे छे अने तेमना दात पन अलग अलग हो छे दातनी साथे साथे दर एक प्राणी ना पग्नी रचना पन अलग-अलग हो छे दादनी साथे साथे सब प्राणी की पयर की रजना भी अलग-अलग होती है जेम के केतलाग प्राणीओं नी आङड़ीओं मा नक होई छे तिने पंजो पन केहवाई छे बहुत सारे प्राणीओं के पैर में नाखुन जेसे दिखते तो उसको हम पंजो बोलेंगे तो केतलाग प्राणियों जेम के गाय भेंस ने खरी होई छे तो उट हाथी औने गेंडा ना पगनी पन अलग-अलग रचना होई छे बद्धा प्राणियों नी अलग-अलग रचना आपनने जुवा मले छे मासाहारी प्राणियोना नाक अनिदार अने लांबा होई छे, जारे हरन साबर जेवा प्राणियोना पग लांबा अने पातला होई छे, जेथी ते जड़ब्थी दोडी सके छे देखो जिसके पेर वो पार्तडा मतले पतला होई छेने वो जल्दी से दोर सकते है जेवीरी ते आपनने सांबर्वा माटे भगवानने काननी रचना करी तेवीर से ते प्राणियोंने पन काननी रचना होई छे अलग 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 प्रकार नी काननी रचना आपनने जोवा जैसे इंसान को हाथ पेर मुदात कान दिया है नाग दिया है उसी तरह सब प्राणियों को भी सब चीजे भगवान ने दी है वो हम देख सकते हैं तो बच्चो तेमने सांबढ़वाने सकती पन खुबज हो छे तेमने सुंपने सकती पन वद्धु हो छे बच्चो प्राणियों में सुंगने की सकती बहुत ज्यादा है बहुत तेज है जो इंसान को भी नहीं मिली है इंसान को समझ सकती मिली है बुद्धी मिली है और प्राणियों पन खोराक ले छे, दर एक नो खोराक अलग अलग होई छे, बच्चो सब का खोराक अलग अलग रेता है, जैसे कि गाई भेस हे वो, गास, लीला चारा, ये बदू खाई छे, अन्ये जरे सी, भाग, ये सुखाई छे, मास, मच्ची, जीवता, ना, ना, जीव जन जीवताज, खाय, जाय, छे, अने तेलेवा, नीरीद पन अलग-अलग होई चे, केटलाक प्राणियों, खोराक मोळा थि ले छे, अन्ये पच्ची, बैसी ने धीमे धीमे वाग गोडो छे, जरे केटलाक प्राणियों मास साहरी छे, तेवह, खोराक मा मास लेता होई छे, द प्लोगों ने कहीं बाहार, द्राउन में, राश्तेपे, क्यांग पन तमें जोई हसे, गाई बेसी ने, एमनों मोडू चबाव चबाव करे छे, जेवी रिते, एमनी सामे कई खावानों नती होतु, पन ते, खोरा खाती होई तेम, एमनों मोडू चालूज रहे छे, तेने सु वागोडे, सु केवाई वागवडवू, अन्ने केटलाक प्राणियों मास खाय छे, तेने सु केवाई मास, जयारे वागसी, चित्तो, दिप्रो, वरू, सियाच जेवा, प्राणियों खुब ज हिन्सक, अने जंगली प्राणियों छे, तेने पाड़ी सकता नथी, ते वो ज जंगलमा रहे छे, बार मित्रों. आपने जानिवा के जला आपने जीवे छे, तेवीच रिते प्राणियो पन जीवे छे. दरेकनी रिद्फात अने सरीनी रचना अलग-अलग छे, परंतु आपने ते खुब ज उप्योगी छे, तेवीच रिते आपने बिमार पड़े छे, त बच्चो, प्राणियों आपना जेम जीवे छे, अभी हमने देखाना, तो हमारी तरह ही जीते हैं, हमारी तरह खोराक लेते हैं, और वो भी हमारी तरह बीमार पड़ते हैं, जैसे हम बीमार पड़ते हैं, उसी तरह उनको भी वो भी बीमार पड़ते हैं, उनका इलाज भी होत आपना जीवन मां प्राणियों नों खुबज महत्व छे खुबज हिस्त्व छे आपने खुबज मदद रूपण था चे बचो अभी हम लोग घर पे गाहाई पे आस बकरी नहीं रख रहे लेकिन जो सुबसुब हमारे घर में जो दूद जो चाई बनती है वो कहां से आती वो वहां से वो जाएगा डेरी में जाएगा डेरी से वहां ऐसे फिल्टर करके तब जाके वो बाजार में मार्केट में आती है तो कहां से आएगी जब गाई रहेगे तब ही आएगी ना सब चीज बना सकते है लेकिन दूद बना सकते है दूद पावडर से बना सकते है लेकिन वो उसे हम चाय, माखान, दूद ही, हम अच्छे से नहीं बना पाएंगे, तो वो हमें ओरिजनल दूदी चाहिए, और वो हमें देती है गाई, इसलिए बहुत सारे गाउं में अभी भी गाई है, खिरुत उनसे रोजी रोटी कमाता है, और गाई की सेवा भी होती है, और आपने दर्सन करवा जोए, स्रीव जी नूँ प्रिय प्राणी छे, और गाई ए माता छे, तो गाई ने क्यारेक पन आपने मारवू न जोए, एमने रोटली खवडावी जोए, बार मित्रों, आपने एवा अमुल्ल मित्रों नो ध्यान राखू जोए, तेमाज तेमनों रक प्राणी के साथ अच्छे से बरताव करना चाहिए, उसको कभी मारना नहीं चाहिए, उसके साथ अच्छे से ब्यावार करना चाहिए, उसको खाना देना चाहिए, हम खाना तो नहीं दे सकते बार-बार, लेकिन कभी-कभी दे देना चाहिए, और प्राणी ओ साथे आपने स सारो व्यावार पॉन करू जोए तो बाड़को तमने आ प्राणियों विशे समझ पड़ी हसे तेमनी रचना तेमनो आकार तो आपने आ प्राणि विशनो लेसन सिख्या आपनो प्राणि जगत जे मा अलग-अलग प्राणियों आवे छे अलग-अलग तेमनो कलर तेमनी सरीर तेमनों खोराक नो अलग अलग तेमनों चालवानी बोलवानी बदीज आवड़त अलग अलग होचे अने बदाज प्राणियों अपने अलग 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 रिते मदत रूप थाई छे ओके बच्चो तो आप लगों को ये लेशन समझ में आया होगा और हमें इस लेशन से ये सीख मिलती है कि हमें प्राणियों को अच्छे से हमें संबाद रखनी हैं उसकी देखरेक करनी हैं प्राणियों आपना मित्र छे ओके थेंक्यू